कि अधिक जगाड़ अन्वाक्सिंग चेनल वेलकम बैक टू आवर चेनल दोस्तों मैं आशा करता हूं आप लोग खुस होंगे अच्छे होंगे और मजे में होंगे दोस्तों आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि क्या आप लोग यूटूब का सब्सक्राइबर प्रेशान हो गए हैं आप दिखाने के लिए नहीं चाहते हैं वीवर्स को कि जो मेरा यूटूब का सब्सक्राइबर है वो मेरा वीवर्स वह देखे नहीं तो आज सिर्फ और सिर्फ उसके लिए वीडियो से दोस्तों जो कि आज अपने यूटूब चैनल का करते हैं तो मैं आप लोग के लिए बेस्ट एन बेस्ट रिव्यू दिनगा दोस्तों वीडियो दूंगा और साथ में दोस्तों आप बेल आइकन ज़रूर दबाईएगा क्योंकि मैं जब भी वीडियो अप्लोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक जाएगा चलिए वीडियो में देखते हैं मौयल के स्क्रीन पे गाईस सबसे पहले क्रॉम को आपन करेंगे आपन करने के बाद दोस्तों सर्च बार में टाइप करेंगे यूटूब डेक्स्टाप क्या type करेंगे दोस्तों YouTube desktop ध्यान से देखिएगा spelling दोस्तों open होने के बाद यहाँ पे three dot पे click करेंगे और click करने के बाद desktop mode पे चले जाएंगे यह हमारा desktop mode है दोस्तों desktop site है तो हम यहाँ पे click करके यह हमारा desktop site चला गया उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर open होने के बाद हम YouTube पर click करेंगे चलिए click करते हैं click होने के बाद दोस्तों इस तरह का interface खुलेगा देख सकते हैं आप उसके बाद फिर से दोस्तों यहाँ पर three line पर click करेंगे three dot पर click करेंगे click करने के बाद फिर से यहाँ पर desktop site पर click करेंगे click करने के बाद दोस्तों इस तरह का interface खुलेगा दोस्तों आप अपने channel के icon पर चले जाएंगे यह हमारा channel का icon है इस channel के icon पे click करेंगे click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आएंगे your channel पे यह हमारा your channel पे click करेंगे दोस्तों your channel पे आते हैं आने के बाद दोस्तों यहाँ पे दो option आती customize channel manage videos तो मुझे इसमें ना जा करके इसमें जानी है तो चलिए कस्टमाइज चेनल पे क्लिक करते हैं ये सिधा YouTube अस्टूडियो अप्लिकेशन पे चला जाएगा दोस्तों अगर इंस्टॉल नहीं किये हैं तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं ओपन हो गया दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरह का इंट्रफेस खुला हुआ है तो यह सारी चीजों में ना जाकर के यहाँ निचे डाउन में जानी है तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों मैं स्क्रीन को जूम कर दे रहा हूं यह हमारा यहाँ पे सेटिंग का आप्सन है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा setting का option है तो setting पे click करेंगे click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मुझे बहुत सारे features आए हैं बहुत सारे application आए हैं दोस्तों तो यह सारी चीजों में ना जाकर के मुझे channel पे click करनी है किस पे click करनी है channel पे click करनी है जो कि advanced setting और feature eligibility और basic info करके आएगा option दोस्तों तो ये सारी चीजों में ना जाकर के मुझे advanced setting में जानी है देख सकते हैं दोस्तों ये हमारी advanced setting इस पर click करते हैं चलिए click करते हैं click करने के बाद दोस्तों मैं screen को छोटा कर देता हूँ click करने के बाद दोस्तों इधर बहुत सारे features खुलेंगे बहुत सारे application खुलेंगे दोस्तों जो कि मुझे ये सारी चीजों में ना जाकर के मुझे subscribe count में जाना है subscribe count में जाना है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो subscribe count है यो enable है देख सकते हैं दोस्तों टिक लगा हुआ है यहाँ पर बॉक्स में देख सकते हैं दोस्तों मेरा टिक लगा हुआ है उससे टिक पर अंटिक कर देंगे dis enable कर देंगे enable कर देंगे दोस्तों चलिए मैं इसको यहाँ पर enable कर देता हूँ उसके बाद जाकर करके दोस्तों यहाँ पर save का option आता है save कर दीजिए चलिए दोस्तों मैं save कर दिया देख सकते हैं यहाँ पर setting saved हो गया है दोस्तों यहाँ पर मेरा नोटिफिकेशन आ चुका है सेटिंग सेवड का अब यह मेरा जो सेवड सब्सक्राइबर कॉंट है दोस्तों वो कोई भी व्यूवर्स के पास नहीं दिखेगा कि मेरा जो कितना सब्सक्राइबर हो चुका अभी फिलाल गाइज मैं आसा करता हूँ कि हमारी वीडियो आपको step by step समझ में आए होगी और साथ में दोस्तों मैं जरूर से जरूर मैं step by step समझाने का कोसिस किया हूँ कि आप लोग को अच्छे से बेटर समझ में आजाए कि कैसे हम सब्सक्राइब को गीवर्स को नहीं दिखाएं कैसे अन हाइड करके रखें मैं step by step समझाने का कोसिस किया हूँ अगर हमारी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों साथ महें लाइक जरूर कीजिए का वर साथ में दोस्तों सबसक्राइब जरूर सब्सक्राइब करेंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में दोस्तों नई क्ठक्ठ टवी के साथ झाल